ए आसलाम तो कम ना जरीन मैं आपका स्तेक्बाल करता हूं रोहान प्रोहने शिफा खाना पर और रोहाने सब्से खूपसूरत सेगमेंट रोहानी पॉटकास्त में जहां हम आपके कहीं सारी divert रुहानी सवाल करते हैं और उन रुहानी सवालों का जवाब देते हैं मेरे पीरों मुर्शिद हजरत कौसर अली अश्रफी सहाब और ये रुहानी पॉड़कास्ट का मौजव है खास तोर पर ग्यारवी शरीफ को ध्यान में रखते हुए हजरत बड़े पीर दस्तगी रज्याला अन्हकी जिन्दगी मुबारक की वो बारी एक पहलू जो के काफी सूफियाना है उन पर इंशालला रोशनी डालेंगे जैसे हर बारी देखा गया सबसे पहला सवाल तो ही होगा उनकी आमद की खुशकबरी को लेकर जैसे हजरत देखा गया है औलिया या अन्बिया एकराम जभी भी जाहर होने वाले होता है तो उनकी खुशकबरी काफी राजद होती है तो क्या आपकी बड़े पीर दस्तगी आमद की खुशकबरी कोछ ऐसी थी पिस बिसम लाराहमार औरहीम अलाहमस अल्या सियदनाम महम्मदी वाला ली सियदनाम महम्मदी कमात अचिब्बा तर्दा बे एंतु सल्यादी सल्यालाहु टालाही आले सलनका जैसा कि आपने सवाल की होजूर्ण शेक अब्लकादिर जील अक्सर सुनने में आया है कि इन बड़ी हस्तियों के दुनिया में तश्रीफ आवरी से पहले, इनके आने से पहले ही इनकी आमद की ख़बर आम हो जाना, जैसा कि सरकारे दौालम सल आलाहु ताला रेसलम के विलादते बास आदत से पहले, आपकी खुशकबरी सुना दी गई, अंबिया, बहुत सारे अंबिया आलिमुस्सलाम रिज़ान आलिमुस्सलाम है, जिनकी आमद की खुशकबरी पहले से सुना दी गई, तो आपका सवाल है कि क्या आउलिया के तालुक से भी ऐसी बाते हैं, और खास तो पर उसमें हुज़ूर शेक अब्लकादिर जिलानी महभू ए यज़णी, महभूब ए सुभःणी, महभूब ए सुभःणी, महभूब ए यज़णी तो मखrad-मिश्राजागर सिम्नानी, महभूब ए सुभःणी, शेक अब्लकादिर जिलानी, रदियालो आपनु बल्कि कईी सो साल पहले और बल्कि तो मैं आपको यूं बता हूँ कि अल्ला के रसूल सले लाहु ताला लुए सलम की करीब जबाना जिसको खैरुल कुरून कहा जाता है यानि सहाबे कराम के दोर में ही हद्शेक अब्दुकादर जिलानी रदिया लाहु ताला लुए के आमद की फुश्कबरी सुना दी गई थी मैं आपको वो बारी पहलो बताने जा रहा हूँ बड़े पीर सरकार रदिया लाहु ताला लुए के आमद से पहले खास और पर जो बहुत सारे अवलिया कराम अपने अपने मरातिब के अदबार से जो हर दोर में जो गुजरे उन सब लोगों ने अपने अपने अलफाज अपने अपने अंदाज में आपके आने की खुश्खबरी ये लोगों ने दिया यहां तक की खुश्खबरी वो एलान जिसमें बड़े मश्यूर बजरुक हजरते जुनेदे बगदादी रदिया लाहु ताला मुई थी इनके अलफाज कुछ इस तरह है कि पाच्वी सदी हिज्री में प्यारे आका अल आदे अतहार में से यानि अल्ला के रसूल सलला लाहु ताला ले सलम के आउलादे अतहार में से एक बच्चा पैदा होगा जो कुटब आलम होगा गौस अलम होगा और वह एलान भी ये करेंगे कदमी हाजही अलारग्बती कुली वली अल्लाह जबी आप पैदा भी नहीं हुए हैं और आप क्या करने वाले हैं इसकी भी ख़पर पहले ही दे दी गई बह सुम्म होगा रही एए यानि हुजर अगौस पाक रदियो भी पैदा भी नहीं हुए अपनी बलादत बास आदत भी नहीं हुए है आप क्या क्या करने वाले है एहम एहम काम आपके जात से क्या जाहिर होने वाले ये सब की पेशनगोईया अपने दौर के अवलिया कराम ने अपने आंदाज में ये जाहिर कर दिया था जिसमे सरे फैरिश थैह हज़ुरेता बगदादी हज़रत शेक अबु बकर हबार बताईवी इमाम शेख अबु याकूब इसुब हम्दानी शेक ताजु आरिफीन अबु वफा हज़रत शेक अकिल अली बिन संजारी हज़रत इमाम हमाद बिन मुसलिम दबास और बहुत सारे मश्यूर आउलिया के नाम में बता रहा हूँ उसके लाँ बहुत सारे आउलिया कराम अलिमुर्जवान ने हद्रत गौसल आजम शेक अब्दुलकादर जिलानी रदियाल्लाहुत रहनों की बिलादते बासादत की खुश्खबरी पहले से लोगों ने सुना दिया यहां तक कि वो ऐलान क्या करने वाले है यानि मेरी ये गर्दन तमाम अलिया अल्लाह मेर मेरा ये कदम तमाम अलिया अल्लाह के गर्दनों पर है सिवाए सहाबा और आईमे मासुमी अईमे अहले बैट जो गुजरे हैं उनकी अलावा बहुत सम्झा रही है अब इस एलान को कोई शक्त सहाबा कराम के जाद पर ने लेके जाए सहाबा और अईमे अहले बैट अतहार के अलावा बाकी जितने भी अउलिया सब लोगों के गर्दनों पर मेरा ये कदम है कुछ अवलिया अलाव ने तो हुजर गौसे पाक रदियाल्लाव तरहनों भी पैदा भी नहीं हुए है उन्होंने अपने तसरुफ से पहले ही भाप लिया और अपने दोर में उन्होंने करदने जोका दिया कि अणवास में हमारे करदनों पर बहुत हो जाई जी तो हुजरूर शेक अब्रकादिर जिलानी बगदादी रदियाल्लाव तरहनों कि विलादते बासाधत से पहले बहुत सारी चीजें बहुत सारे अवलिया ने अपने मुरीदीन को ये खुशखबरिया दी जिलानी कि आपकी आउलादों में से एक बच्चा पैदा होंगे जिन से इस तरह की बहुत सारी करामतों का जहूर होगा खास तरह पे अपने रिशाद फरमाया हुप्म फरमाया कि मेरे बाद चले जाना करंद के अंदर हजरते अवैसकरनी के बारगाओ के पस जाने का होकम अल्हु के नहीनर धर सॉन classification विस्यत थी आप Divar जाना और उन से मिलना हजरते अवैसकरनी से और मेरी अमत के लिए दूआ की लिए कह देना आ आला यां इसलू आमरे के विसाले जाहिरी के बाद जब हञुरत अली रधिया-ग रुद्री और फरॉखिआ अάजम र लाई आजो फोंते वहाँ भित तो हजुरत अव्यसकर्मी रुद्री याला इसलू आ हो को वो वसियत नामा अल्लाह कर्सूल감 कर पेश किया कि आपके महभूब ﷺ वस्यट आपके नाम पर है हजड़त अवैस कर्भी रदिया ल्लाह उतरों ने वसियत देखी और सज्डे में सर आपने उठ रखदिया अल्लाह तबारक उताला की बारगाव में इतना लंबा सजदा किया हातिप से आवाज आई वैवेस करनी तुम्हारी शिपारिस से हमने उम्मत मुहमदिया स्वाला ले सलम के आदे गुनेगारों को हमने बख्ष दिया और आदों को मेरे महबूब गौसल आजम के तुफेल में बख्ष होगा तो उसी कैफित में हजरते अवेस करनी रदिया लाह उतालों ने अर्ज की परवर्दिगार आलम ये तेरा महबूब कौन होगा तो हातिप से आवाज आई कि मेरे महबूब जो आपके भी महबूब हैं उनके महबूब वो होंगे महबूब सुभानी जो कर लाएंगे शेक अब्दुलकादर जिलानी मेरे महबूब के ही नसलों में से होंगे बाकी मेरे हबीब सले लाएंगे की आदी उम्मत को उनकी दौाओं से मैं बख्शिश करूँ तो आप इसी सा अंदाजा कर सकते हैं कि शेक अब्दुलकादर जिलानी रदिया लाह उतारानों की खुश्खबरी इनका ऐलान आपके पैदा होने से पहले ही ना सिर्फ ओलिया यानी साहाबा तावईन यानि अब मैंने अर्स गया ना कि साहाबा और तावईन के दौर में ही शेक अब्दुलकादर जिलानी रदिया लाह उतारानों की विलायत के चर्चे शुरू हो चुश्खबरी और इंशालला तावारे को ताला रहती दुनिया तक रहती दुनिया तक शेक अब्दुलकादर जिलानी बगदादी रदियालाह उतारानों की विलायत और आपके नाम पे चर्चे उते रहेंगे बहुत सारे आपके नाम के मुखालिफिन भी है मगर यह हर दौर में होते रहे हैं लेकिन चर्चा हुदर घौसे पाक रदियालाह उतारानों का उस दौर से ले करके और कयामत तक इंशालला तावारे को तावारे का तो माशालला जैसे नाजरीन पहले सवाल से हमें यह पता चला कि ना सिर्फ ओलिया सहाबाओं के दौर पर भी दौर से ही आप बड़े पीर दस्तगी रज़ियाला ताला ने के चलते चले आ रहे हैं और इंशालला चलते ही जाएंगे तो इसी के साथ हम हमारे सवालों का सलसला आगे बढ़ाते हैं और दूसरा सवाल हजरत आपके जिन्दगे मुबारक के तालुक से होगा जैसे तरीकत रुहानी उलूम के हसाब से तरीकत में खास तोर पर जैसे बोला जाता है आदाब सबसे ज़्यादा एहम होता है और हम जैसे बड़े पीर दस्तगी रज़ियाला ताला ने का आदाब करते हैं वैसे ही वो overlooked बज़र्गों का कैसे आदाब करते हैं उनकी जिन्दगे मुबारक से कैसे खास आदाब सीखने मिलता है यह मुषूर बात आप लोगों ने सुना होगा कि पाढ़ अधू बा नसीप बीड़ अधम बदनसीब जो शक्स जितने ही बड़ा होता है उतने ही जादा उसके अंदर अदब होते हैं आदाव ही हैं जिससे आदमी की मन्जिल का पताब लगा सकते हो उसके मरतबे का अंदाजा कर सकते हो हुज़ोर शेक अब्दुलकादिर जिलानी रदिया लगातानों इमामे जमाना है तो जाहिर सी बात है आदाव के मामले में भी इन से आगे कोई नहीं हो सकता हैं ना बेशा के मैंना इसकिया कि अदब वही शक्स कर सकता है जो बहुत बड़ा होगा जो जितने ही कम जर्फ लादा होगी आदब कम नसीब शक्स अदब कर ही नहीं सकता है उसके अंदर ये बात होगी ही नहीं देखे तमाम अलिया की सिरत आप पढ़ ले मुटाला कर लीजी आप उनके जिंदगी को आप गवर से देखे तो कैसे कैसे आदब उनके जिंदगी में नजरा रहे हैं आप पंदाजा भी नहीं कर सोच भी नहीं सकते हो एक मुशुहूर वाकिया हुजूर शेक अब्दुलकादिर जी लानी रदिया लाह उतारों के सिरत के तालोग से है कि जब बड़े पीर सरकार रदिया लाह उतारों नों वेलान से बगदाद को पढ़ने के लिए तशिर्व लाए सुझाया जब बगदाद पढ़ने के लिए आए तो बगदाद शहर के अंदर एक बुजरुक रहते थे एक बुजरुक रहते थे जो अचानक लोगों की नजरों से गाइब हो जावें और फिर कभी अचानक जायर हो जाए यानि उनकी कैफियत इसी थी कि अभी बैठे बात कर रहें अचानक माल पड़ा लोगों की नजरों से वो जल है हजरत कि दर के दूड़ते रहो आदे घंटे पाद देखो धरत वही बैठे हुए यानि आप उस मन्जिल पर थे कि वह जब यानि उनकी तबीयत में जैसा कि मैंने इसके पहले एक वीडियो में अर्स किया हुआ है कि एक कैफियत ऐसी एक मन्जिल ऐसी तरी रहे सुलोग में आती है कि बंदाख खयाल खाली कर ले कि मैं यहां हूँ तो इसका जिसम जिसमें कसीफ और जिसमें लतीफ दोनों यहां से गाद गायब हो जाएगा तो यह बुजरुक रहमतुला ताल आले और हालते जजब में में अक्सर रहा करते थे कभी सुलुक कभी सुलुक कभी कभी सुलुक कभी हालते सुलुग में रहते कभी हालते जजब में रहते तो शेख अब्दुलकादिर जिलानी बगदादी रदियाला तर्म हमारे बड़े पीर सरकार रदियाला होता रहनों भी उनकी जियारत को जाने के नियत आपने किया है वह सच्छा है यह हम भी बड़े पीर सरकार के दिल में फाहिश पैदा हुई एक बुजरुग मौजूद है बगदा बड़े पीर सरकार रदियाला होता नों ने अर्ज फर्माया कि वह फुला बुजरुग की जियारत को मैं जा रहे जाना चाहरा हूं पुला बुजरुग की जियारत के लिए मैं जा रहा हूं तूस ने कहा कि हम भी चलते आपके साथ में दब देगा चल कि या तूस ने कहा कि मैं उन से मैं उनके कमाल का इंतिहान लोंगा जा लोंगा उनके अडिया क्भीया उसका मैं इंतिहान लेने के लिए नहीं जाना चाहिए इसने कहा कि मैं उनके कमाल का इम्तिहान लोगा एक शक्स और मिला बोले कहां चल रहे हो बोले फुला बुजरुक की जियारत को जा रहे है तो यह पढ़ने में बहुत तेज तर्यार था यह दूसरा शक्स जिसका नाम सक्का है इबने सक्का ने कहा कि मैं उस बुजरुक से एक ऐसा सवाल पूछूँगा क्यों लाजवाब हो जाएंगे यह हो जाएंगे मैंनी मेरी बातों का जवाब ही ने दे पाएंगे बहुत बातुनी शक्स था यह बड़े पीर सरकार रदियाल्लाह उतलों ने फरमाया यह तुम लोगों की इर कि अध्यादों से बेजार हूं मैं तो महद उनकी जियारत को जारा हूँ कि ऑशेक अदियाल्यक्ति बुजरुके बहुत बड़ जादा इल्म वाले इल्मे जाहिर वे बातुन सब्साब मगर आपका फ़रमा रहा है कि मैं महद जियारत को जारा हुए ना की इमत्हां लेने और नहीं उनको लाजवार करने के लिए गार के पहुंचे जैसे ही मुजभु के कि खिद्मन मेें हाजऊ हुए, जैसे ही उस बुझरु को रह्मत आ लुग हाज़िए तो वह हालते गरब में थे, उसमें हालत कहर के अंदर, तो पहले जिसने कहा था कि हम उनके कमाल का इंतिहान लेगे हालत गजब में कहा कि तू मुझे इंतिहान लेने आया है इसकी नहूसत तुछ पर ये जाहिर होगी कि दुनिया की महबबत में तो गर्ख हो जाएगा क्या हो जाएगा? दुसरे इबने सक्का के तरफ निगाहे गजब उठा के आपने फरमाया कि तू मुझे लाजबाब करने आया है कि तुरे सवालात का जबाब नहीं दे पाऊगा मैं मैंने तेरे इमान को कुफर के आग में जलते वे देख रहा हूँ एक ने कमाल का इम्तिहान लेना चाहा तो आपने फरमाया कि दुनिया की मुखबत में तू गर्ख हो जाएगा दूप जाएगा दूप जाएगा दूनिया के अंदर तो और तू लाजबाब करने आया था हमको तेरा हाल ये होगा कि तेरी मौत कुफर पर दो और शेक अब्दुलकादिर जिलामी बगदादी रदिया लाहो तरू के तरफ आपने निगाहे विलायत उठाई मुस्कुरा पड़े फरमाया अब्दुलकादिर तू वक्त का इमाम जमाना होगा सुभानला तू मौत के इमाम जमाना होगे और एक वक्त ऐसा आएगा कि पहले शक्स ने आपके कमान का इम्तिहा लेना चाहा वो किसी मुलक के बादशाह के यहां वजीर मालियात जो होते है ना वजीर खाजाना वो बना पूरी जिन्दगी दौलत के ही उलट पेड़ के अंदर डूब गई इमने सका इतना बड़ा इल्म का माहिर गुजरा कि जमा आने में उससे कोई मुनाजरा नहीं कर पाता ये गुम गुम के मुनाजरा करने जाता यहां तक के मुलकी लेबल पर यहुदो नसारा सबसे मुनाजरे करता गुम गुम करके एक मुनाजरे किमिर से किसी इसाई मुलक में गया किसी इसाई मुलक और वहां के काना में पादरि कि बेटी पर ये आशिक हो गया इबने सक्का क्या हो गया आशिक हो गया और उसके इश्क में आ करके इसने इसलाम को तर्क कर दिया अब जब मरने लगा जब आखरी वकत आया तो लोगों ने पूछा कि इबने सक्का दुनिया के अंदर तुछ से बड़ा कोई मुनाजिर नहीं था और तू मुर्तद हो गया तुझको कुछ याद भी है कुरान का हाफिस था उसने कहा कि मुझे कुछ भी याद नहीं सिवाए इस आयत के जिसका मकूम की इस तरह बनता है कि काफिर कहेंगे कि आयकाश हम इमान व अभी भी उनको जाचने के लिए परतालने के लिए नको टेस्ट करने के लिए कतान न जाएं पहुत बड़ी बैद मी है उस नजरीये से जिस नजरीये से शेक अब्सक्टादिर जिलानी बगदादी रधिया लाहतरो गए उनकी जियारत के लिए शर्फित मुलाकाद के लिए है可是जि जिस लिए शीरिय से जहां जाता है वही बर्पता पाता हैствен ईESक पुछ गैक आायत नापने लिए के लिये तो खुछ लोगे अَ आधि खर वाill जिर दिया गे यहाईत नापने के लिये इसलाम से फेर दिये गे सुछ बड़े फीर सरकार रभी अल्हाओ ताला वो आये थे जियारत के लिए वक्त के इमाम हो गए तो ये जो अदब जो है ये बेदबी तरह का जहर है बेदबी एक ऐसा जहर है जिससे तमाम आपके आमाल और अबादा तबाह कर दिये जाते हैं हलाक हो जाते हैं और अदब के अदे जिलानी बगदादी र.्य खिज की सिरत य पाग में अदब के मामलात है अब इसी से आप अंदाजा कर लो जब बड़े पीर सरकार रदियाल्लाहो तारण हूँ, बच्पन में ही पढ़ने के लिए जा रहे थे, आपके काफले पर डाकों ने हमला कर दिया, आपकी वालिदा ने तकरिबन 40 या कुछ अशर्फियां आपके जोकिट के अंदर सद्री के अंदर सिल दीती, बराबर है, देखिए सब्सक्राइब कर दिया गया, एक नापकोिन के पास आके कहता कि तुम्हारे बच्चे, तुम्हारे पास बी कुछ है वह आपने का हां मेरे पास 40 याशर्फियां है, उसने बड़े पीर सरकार को पकड़के, सर्दार के पास लेके गया, प्लगादेवाथ जो सर्दार् डाकों से कि अपने माल को छुपाती हैं यह किसा बच्चा हाज अपने माल को बता रहा है तो सुने का कि बैटा कूरर ऑगों आदब के अंदर मेरी वालिदा ने मुझसे हुकम दिया है हमको हुकम दिया है कि अभी जूट नहीं बोलना तो मैं कैसे जूट बोल सकता हूँ उन्होंने से लामने बता दिया तो डाकूज को अल्ला तबारे को ताला ने आपकी इन बातों ने इतनी असर किया उसमें तमाम तरह की डाका जनी से तोबा करके हजरत की हाथों बोले स्टाइब हो गया अदब का वो मकाम है माशादो हुजोर होसे पाक शेक अब्दुलकादर जिलानी रदियाल्ला हो तरह कि सिरत पाक के अंदर आदाव के ऐसे ऐसे जलकिया है है कि हम आप सोच भी ने सकते वहО जो जितन ही अदब करेगा उतन ही बलंद होगा यानि बलंद होगा तो ही वह अदब करेगा जी तो माशादला नाजरीन जैसे हम लोगों ने जाना आदाप के तालक से तो दौए हम सबको भी ऐसे ही आदाप सीफ कर जैसे हम लोगों ने ये सवाल रखा हुआ है कि बड़े पीर सरकार की जिन्दगी मुबारक में खास तोर पर उनकी रूहाने जिन्दगी में उनके मुझाहिदात, मुझाहिदात और कद्रों मकामात के तालुक से कुछ अगर आप अर्ज करें बड़े पीर सरकार रदियल्लाहो तालानुहू के रियाजात, मुराकबात के तालुक से जहां तक बात है आपकी रूहानियाद और रूहानी सफरों के तालुक से मा के पेड़ से माधर जाद वली है आपके पेड़ से माधर जाद वली है, अक्सर जो तुमको बहुत बड़े लेवल के अलियाए कराम जो आपको अक्सर नजर आएंगे, अक्सरियत की बात में कर रहा हूँ, उसमें अक्सर के वालिदेन भी बहुत ही नेक और सालिह होंगे, उनमें से हुजर और से पाक रदि आपके वालिद वली, आपकी वालिदा वलीआ, मा के पेड़ से पाइदा होते ही होने के साथ ही माधर जाद वली हैं, शिकमे माधर से वली हैं, उसके बावजूद आपकी रियाज़तों का अगर हाल आप देखें, तो करخ के जंगलों के अंदर, इतनी ज्यादा रियाज़त शाक का बड़े पीर सरकार रदियाला होतालों ने फरमाई, कि जंगल में घास खाखा के आपने रियाज़ते की हैं, जंगल के पत्ते चबा-चबा के आपने रियाज़ते की हैं, दौाए सईफी के उतने बड़ा कोई आमिल आज तक गुजरा ही है ना इंशाला गुजरेग किसके? दौाए सईफी के, दौाए सईफी बड़े पीर सरकार रदियाला होतालों कसर से आप पढ़ा करते थे, चहल काफ शरीप का नाम आप लोगों ने सुना होगा, यह जानते हैं तर्टिब किसने दिया? यह हुजरूर शेक अब्दुलकादिर जिलानी रदियाला होताल जब यह रुहानी कारनामा आपने अंजाम दिया, तो तमाम रुए जमी के, उस दोर के जो वल्माए रुहानियाद, वतलिसमाद, या मखफी उलूम के जो माहिरीन थे, उलूम मखफिया के जो माहिरीन थे, सब ने अपने सर पकड़ लिया, जब चहल काफ शरीप हुजरूर ज़स पाकी रर्दियालाहुतलों, ने मौत्ब फर्माई तो सब ने अपने सर पकड़ लिया, कि Allah एक कोई बंदा ये काम कैसे कर सकता, जैनि उस दोर के भी तमाम आमलीन, हैरत ज़स्दा हो गये, ये बंदों का याम हो ये ने सकता है ये बंदों का काम हो ये ने सकता है वो कर्नाम अल्लाष तबारगो तबारे को ताला के फ़जल कर्म शेक अभ्द्यु कादर जिलाणी रदी help अन्योग हुक इजाब से ल्लामने लिया चहल काफ शरीप चहल काफ वो दूआ है कि हर तरह की जादू तोना आसेब सहर जिनाद सब के लिए क्या नाम ये शिफा बख्ष है ये चहल काफ की तर्तीम हुज़र घुसे पाग रदिया लुगा ने फर्माई है तमाम वल्माई रुछानियात हैरत जदा होगे तो हुज़र अगोसे पाग रदिया लुगा रियाज़त की जिन्दगी की घास भूसा खा करके जंगलों में आपने रियाज़त फर्माई तो आपकी नजरे कीमिया का वो असर रहा कि जिस चीज़ पे नजर पढ़ जाए यह जो हालत बड़े पिर सरकार रदिया लाह उतलनु की सिरत पाक में आप देखें लोग तो सिर्फ यह कहते हैं कि यह करामत वो करामत करामत देखने से आपके अंदर करामत नहीं आने वाली है क्या आप करें कि हम आपके अंदर करामत पैदा हो जाए साहिबे तसरुफ हो जाए तो हुजर्र अगोसे पाक रदिया लाह उतलनु का वो तसरुफ इतना मजबूत है कि रुए जमी पे किसे उलिए की ने तो माशालला इस सवाल से मैं मतलब हम अंदाजा तो करनी सकता है जो हमारे इमान में अदाफा हुआ है से उनकी रुहानी जिन्दगी को जानकर तो अब और भी सवालाद बचे हुआ हैं उनको भी करता है सेशन पूरा होने से पहले यह जो है यह नाजरीन आप में से भी कहीं लोगों का सवाल होगा और खास तो और पे मेरे उमर वाले बच्छों में से होता है खासता और पहले जैसे कई बार ही हम लोगों को ऐसा लगता है कि विलायत जो शुरू हुई है वह बड़े पीर दस्तगी रजिया अने से ही शुरू हुई है क्योंकि लोग कहते हैं आप इमाम इमाम अलिया है तो उस एदबार से बच्चे काफी मरतबा सोचता है जी ठीक है दिगर अंबिया की उमतों में भी वली गुजरे है जी उमते आफिर बरबर हैं यह कि तमाम अलिया में हुजर गौस-पाक रदियाल्लाह अतार नहूँ की अहिमियत वही है जैसे तमाम अंबिया में हमारे महभूद मुहम्मद मुस्तفह ﷺ की तौसां जाह रही है जैसे तमाम नभी की खुभी नभी आख्रुजमा सल्य लाह गुजर जाह है जी भास ओनी यह है हजरत आदम सफिललाह से लेके असर रुह लाता तमाम अंबिया के अंदर जो खूबिया, वो मौजिजात, वो कमालाद, जो कुछ भी था, सब जातِ मुस्तफ़ा स. अंदर लाकिस से मेड़ दिया गया। हर नभी की बरकत, हर नभी की खूबी, हर नभी के मुजिजे का हिस्सा सरकार दो आलम ﷺ के अंदर मौजूद है, तीक है, यानि कुल कमालाद को जमा कर दिया जाए, तो उससे जातِ मुस्तफ़ा कहा जाता है, यानि तमाम मौजिजात और तमाम खूबिया, सब सारी अंबिया की सारी खूबिया, सावे मूर्सलिन खूबियां, सरकार दोलम ﷺ के दर मौजूद है, वैसे ही, तमाझे ऑल्या की تمام اولیاء کی خوبیاں अब इसमें खास बात हम बता है कि अमतِ मुहमदिया सले लाह टाला अलिय सलमम हमारे प्यारे आका अलिय सलमम की अमत के जितने भी अलिया हैं हर वली किसी न किसी नभी के कल्ब उनके कदम पर होते की जो कमालाद अल्ला तबारब है जैनि उनके अंदर उस नभी की छलक पाई जाती, उनकी तजली पाई जाती, जैसे हमारे मख्दो में शरफ जहांगिर सिम्नानी रदियाल्लाह उतालानों कल्ब इसा पर पैदा के रहे, हजरत इसा लिए सलाम पूरी जिंदगी घुमते रहे, मख्दो में फांग भी हमारे तो जलक पाई जाती है, जो वली जिस नभी के कदम पर होगा, उस नभी के कमाल की जलक उसकी अक्सिन के अंदर होती है, वह इसे ही, तमाम अलिया किसी नभी के सिफ़त पर उन होते हैं, उनके कमाल के उस पर होते हैं, वह इसे ही, हुजोर और से पाक, शेक अब्दु अब् मुस्तफा सल लाओ लछ सुझ भास जा रही है जूस जा जित जैसे तमाल अंभिया के कमालात जमा सरकार दो आम लेख अंदर मैं जोड है वैसे ही थमां अंभिया की बरकतेंतमा में आलिया की बरकते में हुदोर उसे पाख रदिय अल्लाहु तालों के अंदर मौजूद है, सरकार दौालम से चलते, फिरते, उड़ते, बैठते, कई तरह के मौजिजा जाहिर हुए, वह से हर तरह के कारमा जाहिर हुए, बास हुझा ही? तो हुजरु उसे पाप रदियाल्लाहुतालानों बड़े पीर सरकार ये कल्ब मुस्तफा स्लिण लाहुतालाई लेसलम पर पैदा किये गए इसलिए जैसे आपने बताया जैसे इमाम अम्बिया नभी करीम को कहते हैं तो वैसे इमाम अलिया आप बड़े पीर दस्तगी रजी आलाहुतालानों माशाओला ये सवाल के बाद और कुछ सवाल बचे हुए हैं हजरत जैसे इन से जाहिर होने वाले जैसे आपने बताया काफी सारी करामते भी हैं तो इन में से कुछ खास करामत है ऐसे तो हर करामत खासी है लेकिन एक कुछ खुस करामतों में से अगर कुछ आप बता देता है जो बड़े पीर दस्तगी रजी आलाहुतालानों से जाहिर होती है भूजर अगोसे पाप रदियाल्लाइब की है याते पाप के अंदर करामतों का कोई शुमार ही नहीं लेकिन वो चीजें जो मुझे बहुत भाती हैं उसको मैं बता हूँगा आपको भूजर भूसे पाप सरकार बगदाद रदियाल्लाहुत अन्हों बड़े पी रहे हैं हमारे और मैं दुनिया का क्या को मैं मेरी बात कर रहा हूँ हमारा आपका मिजाजी होता है कि अगर कोई शक्स हमको दावत दे तो खुद बहुत बड़ा अमीरों कबीर आदमी हो और उमूमन हम लोग बड़े लोगों की घरों पर जाते हैं जी जो अहले सर्वत हो घर उसका बहुत बड़ा हो मगर हमारे बड़े पीर सरकार रदियाल् अपने मुरीदीन में से उन्ही मुरीदों के घर को पसंद करते थे या जाते थे जो समझते थे कि यह बहुत गरीव है उसके दरवाजे पे जाते और कहते कि हम आपके घर एक आदिन ठहरना चाते हैं बड़े पीर क्या कि हर पीर छोटा है हम छोटे पीरों के खौहिश तो कि आज हर दुनिया के मामले में अगर कोई आदमी कमजोर है तो हम उसके हाँ जाना पसंद ने करते हम छोटे पीरों को हाल यह है मगर हमारे बड़े पीर सरकार रदियालागों को हाल यह था तो अब वो शक्स जो कभी खौबों में भी न सो सकता हो कि बड़े पीर सरकार हमा हमें जमाना है जनाब आ जाएं कि हम आपके घर ठाहरना चाहते हैं कुछ टाम रुकना चाहते हैं वो आदमी कितना खुश होगा अब उसके घर पर हुजर गौसे पाक रदियाल्लागों एक दिन दो दिन कयाम करते अब जब ख़बर पहुंशती कि बड़े पिर सरकार फुर मादूर होने बड़ क्या हो चुका है कि नइए बराबर जिए जो नज़र आता उस गरीड के हवाले करतें पिर दूसरे केज़गर साथ ऐने बड़े पीर सरकार रदिधय абсолютно हो जहां ठहर जातें ऐं वो तो यूहीं अमीर हो गया बेशक बरावर है जी बड़े पीर सरकार रदी अल्लाह को अतारनों को अल्लाह ने बहुत अहले सर्वत में से पैदा किया बहुत अमीरों कबीर खुद भी है जी आप अपना कपड़ा एक मरता पहनते और उसको अल्लाह के राम में जरूर्द साहन अभार किसी लिए बड़े पीर वेशक रेकिर हैं कि अब बडो के भी बड़े पीर है और जोटों के वे बड़े डेचा है थे सोचों के जहीं हो कि हम करते हैं कि आप नजर अच्छा मिलेगा और वह हम थाहरते हैं नजर के लिए ऐा और वो ठाय रहे थे नजर देने के लिए देने के पिया सबानलाब यह सीरत पाक हुजरों से पाक मैं समझता हूं यह हर किसी की अपनी पनी पसंदबा की मुझे बड़े पिर सरकार की यह वाली बात बहुत पसंद है बेशक जिसे सरकारे दो आलम सल लाह उले सलम गरीबों को ना भूले है ना जी तो उनके नाइबीन के से गरीमों को बोल सकते हैं और अगर कोई गरीब को कमज़र को नजर अंदाज करे तो वो कैसा हूं बजरुग है कैसे वली है खुदा जाने में तो नहीं जान पाता हुज है ना सुखानलाब प्रेसाब यह सोची खुद में कराम मेरी करामत से आपको क्या फायदा मैं हवा में उड़ो तम जमीन में चलो क्या आपको हासी करामत तो ये है, किसी की जरुवत खतम हो जाए, किसी की जरुवत पूरी हो जाए, ये करामत हो ना, मेरे हवा में उड़ने से आपको क्या फाइदा, बड़े पीर सरकार जिस घर में ठैरे उसकी गरी भी दूर हो गई, इसे बड़ी और करामत क्या है। सुहानला, माशालला, ये जवाब के बाद रूफ ताज़ा होगी, माशालला, और अगला सवाल जो होगा, उससे इंशालला एक मुरीद की मुरीद ही ताज़ा हो जाएगी, क्योंकि जैसे पीर साब हम लोगों ने बहुत कम बारी सुना है, आप बड़े पीर के भी कोई पीर स Middleales Sab है, तो उनके बारे में और उनकी महबत के आलम में थुड़ा सा उनके बारे में खिरा कर लुक्ता हो, ये सब्सक्राइव जो सकता है कि इसका कोई पीर ना हो, जैना, तो सवाल आपका मज़एदार है, कि हमारे बड़े पीर सरकार रगिण वीर कौन है, वैसे तो हुजर सुर्गों से पाक के नाना आपकी वालिदा और आपके वालिद ने मुकम्मल तालिम और तर्वियत रूहानियत के अता की जिसको पर दें तरीकत आपके घुट्टी में पिलाया गया है तो इल्म तरीकत और रियाजत ये सारी चीजें अब रियाजत का अंदाजा कर लो कि आप के वालिद, आपके वालिद रियाजत कर रहे थे किसी दरिया के किनारे, मुसा जंगी दोस्त आपको नाम आपके वालिद का, एक सेब बहता हुआ आया, ये लबे दरिया रियाजत कर रहे थे, और बहता हुआ सेब पर आपकी नजर पड़ी, आपने उठा लिया दरिया से निक का मालिक कौन होगा उसकी तलाश में दरिया के नदी के किनारे चलते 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 पहुंचे तो एक सेब का बाग नजर आया और उस सेब के बाग में एक दरख एक टहनी नदी के किनारे जुकी भी थी और उसमें कुछ फल में लगे थे तो आपने यकीन कर लिया कि यकीन इसी बाग और इसी तहनी इसी दरख और इसी दरख की इसी तहनी का ये फल होगा जो मैंने इसके मालिक के इजादत के बेगर खाली आला के बैटागवाता हूँ तक्वा देखिए ये पूछते पुछते पहुँचे तो जुहां का माली था बागबान था उसे पूछे कि इस बाग के मालिक कौन है तो आपके नाना अब्दुल्ला सुमाई उन्होंने कहा कि वो फुला जगा बेटे देखिए वो इसके मालिक है आपके वालिदे महतरम पुछे सलाम किया हजरते आपके नाना जान ने नजरे विलाय से भाप लिया कि बच्चा कोई आम नहीं है या नौजवान कोई आम नहीं है क्या काम है बटा बोले हजरत मैं फुला जगा अल्ला की अबादत और रियाजत में मसरूफ था एक सिभ बहता हुआ आया और मुझे यकीन है कि आपके ही बाग का सेभ हो और मैंने बगर आपके पूछे खा लिया मैं उसके लिए मौफी तलब करता हूँ आपसे उसके लिए मौफी मागने आया हूँ आप समझे आपका जो निगाहे विलायद में देखा वो कामिलता पर जाहिर होगा ऐसे मुत्तकी परहिजगार तकवा श्यार बाप के नुटफे से जो बच्चा पैदा होगा वो खुद कितना मुत्तकी होगा पेश इतनी तकवा तहारत इतनी पाकिस्जगी के बावजूद भी किसी मुर्शिदे तरीकत की जरुवत किनको भी पेशाई और तरीकत के इल्म को सीखने के लिए राह सुलुकी मजले ते करने के लिए तमाम उलूम जाहरी हासल करने के बावजूद भी बड़े पीर सरकार रदियाल्लाह उन्हों ने हजरते अबु साइद मखजूमी रदियाल्लाह उतार रदियाल्लाह के हाथ पे आपने बावजूद की आपके पीर और मुर्शिद के नाम अबु साइद मखजूमी है और इन्हों ने आपको तालिम उतर्वियर दे करके इस मंजिर तक के पहुचाए तो हर कामियाब के पीछे, अर उड़नेवाले के पीछे, उड़ने वाले का किरदार होता है, सँआंजाना है जहां उसकी अपनी भी खूबिया है और उड़ने वालों की भी खूबिया हैं, है ना खौजा गरीम नमाज रदिय अल्लाहु तर्लों को हर कोई जानता है, मगर उड़ाने वाली जात को लोग कम ही जानते हैं, एक टीशर ही तो होता है, जो वख का आईस मनाता है, जज बन जाता है, कलक्तर बन जाता है, पढ़ाने वाला कोई होता है, एक टीशर ही होता है, तो व बहुत सारे लोगों का डौग की है रूह होगा कि बड़े पीर रस्तरगी रजी अलगा उन्हें के भी पीर सहक थे और इसी के साथ ये जो रुहानी पॉडकास्ट का ये सेशन था यहीं पैंड होता है ऐसे कहीं सारे रुहानी पॉडकास्ट आपको आगे भी देखने मिलेंगे अगर आपकी कोई सजेशन्स हो तो आप कॉमेंट्स करके बता सकते हैं इंशालला हम उस पर भी पंटिन बनाने का ट्राय करेंगे आप इस वीडिय में चैट रिप्लाइस मिलते रहें और रुहानी शित्पा खाना चैनल की तरफ से आप सभी नाजरीन को ग्यारवी शरीप की बहुत-बहुत मुबार्ट बात अस्सलाम अलेकुल अगर आप मी कुछ रुपानी खिनमत करना चाहते हैं तो इस चैनल को सिस्क्राइब करें और इसका लिंक भी शेयर करें